बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel Law Students Platform. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे powers and duties of registering officer, जिसको Registrar भी कहा जाता है, अंडर Registration Act 1908। अब ये टॉपिक है तो Registration Act का, लेकिन Companies Act में भी पूछा जाता है। अब Registering Officer एक ऐसा बंदा है जिसको Registration Act 1908 के अंडर ऑथराइज किया गया है कि वो डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर करे, जो भी डॉक्यूमेंट्स उसके पास आते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। तो Registering Officer एक ऐसा बंदा है जिसको Registration Act ने ऑथराइज किया हुआ है कि उन डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर करे जो उसके पास रजिस्ट्रेशन के लिए लाए गए हैं। Registration Act का सेक्शन 52 और 62, उसमें बहुत सारे प्रोविजंस मौजूद हैं जो एक Registering Officers की पावर्स और ड्यूटीज़ के बारे में बताते हैं। सबसे पहले है ड्यूटी टू एंडोर्स। अब ये Registrar की ड्यूटी होती है कि जो बंदा उसके पास डॉक्यूमेंट्स लेके आया है उन डॉक्यूमेंट्स की डेट को चेक करे, वेरीफाई करे, उस बंदे की प्लेस को, सिग्नेचर को वेरीफाई करे, एंडोर्स करे। अगर उन डॉक्यूमेंट्स में कोई भी मिस्टेक है तो वो Registering Officer उनको रिजेक्ट कर सकता है, उनको सजेस्ट करेगा कि इन एरर्स को मॉडिफाई करो और रीसबमिट करो। सेकंड है power to examine a person name. अब Registrar के पास ये पावर होता है कि वो उस बंदे के नेम को, जो नेम डॉक्यूमेंट्स में मौजूद है, क्रॉस चेक कर सकता है और ये एनालाइज कर सकता है इसकी जो सिग्नेचर है वो ट्रू है या फॉल्स है। थर्ड है ड्यूटी टू गिव रिसिप्ट। अब ये Registrar की ड्यूटी है, इस चीज़ के लिए वो बाउंड होता है जो डॉक्यूमेंट्स उसने रजिस्टर किए हैं उसकी रिसिप्ट उस बंदे को दे। फोर्थ है duty to keep a copy of presented documents. Registrar के पास जो डॉक्यूमेंट्स लाए गए थे उसकी ये ड्यूटी है उन डॉक्यूमेंट्स की एक कॉपी बना के अप्रोप्रिएट बुक में महफूज करके रखे। फिफ्थ है duty to maintain the documents. Officer की ये भी ड्यूटी है जहां पर इसने ये डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज रखी हुई हैं उस बुक को मेंटेन करे और उसको रेगुलरली अपडेट करता रहे। सिक्स्थ है power to check validity. Officer के पास ये सारे पावर्स होते हैं कि वो डॉक्यूमेंट्स की वैलिडिटी को चेक कर सकता है। तो अगर वहाँ पर कोई भी फ्रॉड है या मिस्टेक है तो वो उन डॉक्यूमेंट्स को सीज कर सकता है, तो उनको रजिस्टर करने से इनकार कर सकता है। सेवन्थ है सिग्नेचर एंड थंब इम्प्रेशन। जो डॉक्यूमेंट्स वो बंदा लेके आया है रजिस्ट्रेशन के लिए उसको चाहिए कि उस पे सिग्नेचर करे। अगर वो पढ़ा लिखा नहीं है तो थंब इम्प्रेशन दे दे, और ये Registrar की ड्यूटी है उससे सिग्नेचर ले और थंब इम्प्रेशन ले। एट्थ है duty to issue certified copy. जो डॉक्यूमेंट्स रजिस्टर हुए हैं उसकी सर्टिफाइड कॉपी उस Registrar Officer को प्रोवाइड करनी है। नाइन्थ है duty in case he can not understand the language. जो डॉक्यूमेंट्स उस Registrar Officer के पास लाए गए हैं अगर वो उन डॉक्यूमेंट्स पे लिखी लैंग्वेज को नहीं समझ पाता तो ऑफिसर के पास ये पावर है कि उस बंदे को ये कह सकता है इन डॉक्यूमेंट्स को ट्रांसलेटेड डॉक्यूमेंट्स में सबमिट करो और वो लैंग्वेज यूज़ करो जो Registrar Officer को समझ आए। मिसाल के तौर पर डॉक्यूमेंट्स लाए गए हैं Registrar Officer के पास, वो खुद उर्दू समझता है लेकिन डॉक्यूमेंट्स सिंधी में लिखे हुए हैं, वो उसको कह सकता है कि आप इसको उर्दू या इंग्लिश में ट्रांसलेट करवा के लाओ। टेंथ है duty to return registered documents. अब जब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाए तो Registrar की ये ड्यूटी है कि सारे एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स रिटर्न कर दे। इलेवेंथ है सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। अब जैसे ही डॉक्यूमेंट्स रजिस्टर हो जाते हैं तो Registrar एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इशू करेगा। इस सर्टिफिकेट पर एक वर्ड लिखा होगा रजिस्टर्ड, उस डॉक्यूमेंट पे नंबर और उस बुक का पेज लिखा होगा जहां पर इस रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज़ को रखा गया है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। रिक्वेस्ट एक ही करूंगा कि एक छोटा सा कोई सा भी कमेंट लाजमी कर दो। Companies Act के दूसरे वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं। उस प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। अगर आपको Companies Act के नोट्स चाहिए तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी।
अगर आपको लॉ के रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक की वीडियो चाहिए तो वो टॉपिक लिख के साथ में LSP लिख के सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले मेरे वीडियोस मिल जाएंगे, जिससे आप अपना इजीली कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। या फिर अगर आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाते हैं तो वहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट की अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहाँ पर उस सब्जेक्ट के सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे आपको।